मैंने माला बना दी थाई कर दो Nacional को, मैंने लुट्ट Chicken झी पाल को, प्रहू हुआ है की Nedlles जय में आख मतना और शयू होेल की जय को, मैं आख है यश तुम्हारी माला बन गही ना हाँ साय अब तुम जाओ अपना काम देखो पर आग थोड़ी दिर बाद आएगा जी साय प्रणाव साय आपने उससे तो कुछ पूचा ही नहीं ऐसे ही जाने दे दिया क्योंकि मुझे उत्तर मिल गया है तो क्या मेरा शक सही है नहीं यश निर्दोश है साय यह आप कैसे कह सकते हैं इंसान के कर्म ही उसके चरित्र को पृत्यक्ष करते हैं शायद तुमने ध्यान नहीं दिया जब उसने तुम्हें चाकू दिया था तो धार वाला हिस्सा अपनी ओर कर लिया था तुम्हें तो ये भी पता नहीं चला कि जब तुमने उससे चाकू लिया तो उसका हाथ कट गया ये तो मुझे पता ही नहीं चला है हाँ क्यूंकि उसने अपना ध़त जाहिर ही नहीं किया चुप चाप सह गया उफ तक नहीं की और तो और जब उसने तुम्हें फूल दिये तो अपने फूलों में से जो सबसे अच्छे फूल थे चुनकर वो फूल दिये तुम्हें पर तुम तुमने उन अच्छे फूलों की भी जाँच पर रखी परा कमी यश में नहीं कमी तुम में है विश्वास की कमी वो खुद से जादा तुम्हारा ध्यान रखता है तुम्हारे बारे में सोचता है सीखना तुम्हे है विश्वास करना सीखना है क्योंकि संदेह करके तुम्हें बहुत सच्चा बहुत अच्छा मित्र खोदोगे लेकिन साई वैपार में जो नुकसान हो रहा है उसका क्या कारण है क्योंकि तुम्हारे ग्राहक समझ गए हैं कि तुम अपने साथ ही यश्वास नहीं करते हो और वो लोग इसी बात का फायदा उठा रहे हैं जिन लोगों से तुम सामान खरीदते हो वो भी इस बात को जानते हैं कि लोग देकर वो यश्वास को तोड़ नहीं सकते उसे मुर्ख नहीं बना सकते इसलिए तुम्हें उलजा देते हैं उनकी बातों में आकर तुम गलत दाम पर सौदा करते हो जो कि घाटे का सौदा होता है अगर तुम यश्वे विश्वास करके उससे सलाह मश्विरा करके सौदा करोगे तो मुनाफाज जरूर होगा साइं मैं समझ गया साइं मैंने यश्वे संद्य करके बहुत बड़ी भूल की लेकिन अब से ऐसा नहीं होगा आप मुझे माफ कर दीजे साइं माफ कर दीजे राम जी भला करे अब आप आगए क्या का डॉक्टर ने जा तुम के लुए अब इतने परेशान क्यों है कुछ तो बोलिये क्या कहा अंग्रेजी डॉक्टर ने वो डॉक्टर हमारे बेटे की मदद नहीं कर सकते तो कि इस बीमारी का कोई इलाज नहीं तो क्या हम ऐसे हाथ पर हाथ रखकर बैठे नहीं क्या हमारा बेटा कभी ठेक नहीं होगा अंता पंता को सबर्दस्ती सबसे समान लेकर चले गए सच में बहुत बुरे वो लोग हाँ गोवेंदा हमारे पास कुछ भी नहीं है जिससे आम जन्माश्टिमी मना सके उमीद जब उमीद हो तो सबसंभव है उमीद से क्या होगा साई हमारे पास तो सजाने के लिए कुछ भी नहीं है बैठ जाओ भले ही हमारे पास सजावट की वस्तुएं खेल खिलोने नहों लेकिन जो हमारे पास है वो उससे भी जादा महत को पूर्ण है हमारे पास उत्जा है लगन है और इससे भी कहीं बढ़कर हमारे पास श्रद्धा है कृष्ण के प्रति तेवहार वस्तुओं के साथ नहीं मनाय जाते तेवहार लोगों के साथ मनाय जाते हैं अगर हम दिल से मिल जुल कर काम करें तो बिना कुछ खरीदे मजे से उतने ही मजे से तेवहार मना सकते हैं खुश हो सकते हैं हम क्योंकि उम्मीद लगन उसा और खुशी नहीं खरीदा नहीं जा सकता ये तो मुफ्त मिलते हैं सुचो क्या हम ऐसा कुछ कर सकते हैं जिससे हमें कुछ खरीदने की जरूरत ही न हो और हम पूरे उल्लास मजे से तेवहार मनाएं क्या किसी के पास ऐसी कोई तर्कीब है साही सही कहह रहें क्या हुआ अगर हमारे पास रंगिन जडंडे नहीं है तो उसकी जगा हम कुरानी साडियों का इंसतमाल कर सकते हैं न हां मैंडी कंदिल की जगा हम पिछले टीवाले में बनाई इंसमाल कर सकते हैं और में रंगोली बनानुगी हाँ, और मैं सबको तोरynn बनाने में मदद करूगा शाई, अब हुम्हें मिलजुल के जन्मस्टमी मनाने से कोई नहीं रोक सकता अब दीखना, इस बार की मट्की मैं कैसे फोड़ता हूँ नहीं नहीं, मैं फोडूंगा क्यों नहीं तुम लोग अपना अपना नाम किसी परची में लिखकर एक बर्तन में डालो और उसके बाद उस परची में से जिसका नाम निकलेगा वही काना बनेगा ठीक है ना? हाँ ये ठीक नहींगा साई ये लीजिये हमने अपने नाम इसमें लिखकर डाल दिये हैं अब आप एक परची निकालिये हाँ इसमें तुम इसमें इसए बर्ची निकालों हुआ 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 है लिया कैसे आया हमने तो पर्चियों में अपना अपना नाम लिखा था पर ये किसने डाला ये तो काना ही जाने ये उनी की मर्जी है उनी का चमक्रा रहिए और मैं भला उनके चमतकार को कहां समझवाओंगा उनकी मर्जी को मैं कैसे जान सकता हूँ तो अब ये फैसला काना ही करेंगे कि मट्की कौन तोड़ेगा करेंगे करेंगे कि अब ये तो अब दोड़ेगा कर दो कर दो हमारा बेटा ठीक होगा जरूरोगा एक डॉक्टर मना कर सकता है लेकिन भगवान नहीं और भगवान अपने भक्तों को कभी मना नहीं करता है देखना कि कृष्ण भगवान कोई ना कोई चमतकार जरूर करेंगे किसी ना किसी को दयाराम की मदद के लिए जरूर भेजेंगे किसी ना किसी कर सकता है भावन किसी कर सकता है पर भेजेंगे कर दो कर दो कर दो साई आओ चमपा शागी ली जो देखते हैं सब पूछता है किसे इतना सुन्दर नाम किस ने दिया लेकिन इतने दिन तक थी गहाँ अपनी आजी के घर इसे गोद में क्यों उठा रखा है चमपा नीचे छोड़ दो जमीन पर खेलने दो इसे साई यहाँ जमीन पर साई यहाँ कंकर है गिरेगी तो चोट लग सकती है कुछ नहीं होगा इसे मुझ पर विश्वास है न खुच से भी ज़्यादा आप पर भरोसा है साई तो फिर इसे नीचे छोड़ दो रुको रुको चमपा उसे चल ले दो साई रागी ने चल रही है बच्चे की चिंता करने में कोई बुराई नहीं है अपने बच्चे के साथ समय बिताना अच्छा है चमपा उसकी फिक्र भी होनी चाहिए इसमें भी कोई बुराई नहीं है और एक मा का आपने बच्चे की सुरक्षा के प्रतिस सचेत रहना ये भी स्वभाविक है पर किसी भी चीज की अति अच्छी नहीं साइट, चिंता कैसे ना हो मैंने चिंता करने के लिए कब मना किया पर किसी भी चीज की अति अच्छी नहीं है न माता पिता के लिए और नहीं संतान के लिए वहाँ देखो, उपर वो चड़िया अपने बच्चों को उड़ना सिखाना चाहती है चाहती है उसके बच्चे पंग खोले, उड़ान भरे इसलिए खुद ही अपने बच्चों को घोसले से बाहर धक्ता दे रही है जोखे मुठा रही है क्योंकि चाहती है उसके बच्चे आत्म निर्भर बने और जोखे मुठाना प्रयास करना, कोशिश करना आत्म निर्भर बनने के लिए बहुत सरूरी है और आगनी को कुछ देर अकेले समय बिताने दो क्योंकि बच्चे कुछ चीजें अपने अनुभव से भी सीखते हैं और ये तुम बहुत अच्छा करती हो कि रागनी को इसके आज जी अजोबा के पास छोड़ाती हो इससे बच्चों के अपने बड़ों के साथ अच्छे रिष्थे बनते हैं सामाजिक संबंधों को सरोकारों को सीखते हैं वो किसी भी बच्चे के लिए ये जानना बहुत सरूरी है कि उसके आसपास उसके माता पिता के अलावा कुछ और लोग भी ऐसे हैं जिन पर वो भरोसा कर सकता है इससे बच्चे का आत्म विश्वास बढ़ता है खुद को सुरक्षित महसूस करता है वो अन्य लोगों के साथ भी खुश रहना सीख बाता है वो और अगर तुम ऐसा नहीं करोगी तो जब भी रागिनी तुम्हें अपने पास नहीं पाएगी खुद को असुरक्षित महसूस करेगी परिशान हो जाएगी वो मैं समझ गई साइ अब से में रागविन को वो महौल दूंगी जिसमें वो सीख सके आत्मा निर्भर बन सके और ऐसा करके तुम अपने लिए भी कुछ समय निकाल पाओगी बच्चों की परवरिश एक चुनोती पूर्ण प्रक्रिया है और इस प्रक्रिया में खुद को नक होना ये भी उतना ही जरूरी है ये कितना खतर नक हो सकता था बाबा मेरा मोर पंक यही कहीं की लिया है मोर पंक? कहां है? कहां है? ये तुम्हे कहां से मिला? बाहर से आया क्रिश्रा बगवान के तरह मैं भी इस अपने सर पर बांदना चाहता हूँ इसलिए मैं कपड़ा डुन रहा था क्रिश्ना पो को अलाग रुना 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 अरे इंद्र प्रकाष्टू नमस्कार काखा नमस्कार वो मेरे रिस्तिदार अभी अभी सिर्डी से लोटे हैं खंडोबा जी के पुजारी जी है ना महल सापती जी उन्होंने ये चिट्थी आपके लिए वेजी है अच्छे शुक्रिया चलता हूँ किसकी चिट्थी है माल सापती जी कि पहुच चिट्थी बाद में पढ़िएगा आज मैंने सारे काम जल्दी निप्टा लिए ताकि आप समय पर दफ्ता जाकर अपनी तरक्की की बात कर सके आप जानते हैं ना आपकी तरक्की हमारे लिए कितनी जरूरी है आप मेहनती हैं इमानदार हैं आप इस लायक है कि आपको तरक्की मिले आप कृप्या करके एक खट के लिए आज तो देर मत कीजिए तुम ठीक के थी हो आज मैं बात करूँगा चलो और हाँ डैरा हमका ख्याल रखना नमस्कार सुजिल बाबू लीजिये चाय पीजिये नमस्कार अनन्द बाबू बजिया यह काका अभी तक आई नहीं सेट जी को हिसाब किताब दिखाना है और काका का अभी तक कुछ पता नहीं अरे जुरूर अपने बच्चे के आगे पीछे घूम रहे होंगे विचारे काका करे भी तो क्या करें बाड़ा कस्ट परशानिया किसकी जीवन में नहीं होती मुझे देखो मैं तो दफ्तर समय पर आता हूँ ना हाँ मुष्का नास्ता जो मिलता है क्या का मैं ये कह रहा था काका बली देर से आए ये जल्दी जाए लेकि उनका काम हमेशा पूरा रहता है वैसे ये हिसाब खाते की जिम्मेदारी तो मालिक ने आपको दी है ना चुक जब देखो बड़ बड़ करता है चलजा अपना काम कर प्रणाम काका अनन बाबू लो आगे काका काका प्रणाम अनन बाबू प्रणाम प्रणाम काका वो मैंने आपको खाता भई दिया था दुरूस्ट करने के लिए वो कहा है अब भी देता हूँ ये लेजिए मैंने दुरूस्ट कर दिया है अच्छा बहुत अच्छा अप काका आप इसे भी दुरूस्ट कर दीजिए अनन बाबू पहले आप इसे खोल के तो देखिए आपके कहने से पहले ही मैंने इस खाते वही का मिलांग कर दिया है और तो और ये बाकी वही कातों का भी हिसाब किताब लिख कर मैंने इनका भी मिलांग कर लिया है घर पर लेके गया था ताकि कोई काम बच ना जाए शुक्रिया, शुक्रिया काका आपने मेरा सारा काम पूरा कर दिया अनन बाबू, मुझे आपसे कुछ पूछना था पूछे ना क्या आपने मेरी तरक्की के बारे में सेट जी से बात की ये बाड़ा वीना इतनी सी बजिया ले आता है मेरी तो भूक ही नहीं मिटती आपको भूक लगी है ये लीजी, मेरा खाना खा लीजी दैराम के आई ने पूरी सब्जी बना कर दी है पूरी सब्जी लेकिन काका आप क्या खाएंगे? मेरी छोड़िये, मैं घर से खा के ही निकलाता है अनन बाबु मेरी तरक्की की बात अनन बाबु मैं कुछ समझा नहीं काका, इस साल तो सेट जी ने मना कर दिया उन्होंने कहा कि इस साल आपकी तरक्की मुम्किन नहीं लेकिन काका अगर आप इसी तरह मेंद करते रहे तो अगले वर्ष आपका अवश्यत रखी मिलेगी थोड़ा धेरे रखे काका अब जो है आप जगकर काम कीजिए मुझे भी किसी काम की सिलसले में बाहर जाना है कि डिबभप का साथ में लेकर जा रहा हूँ वापीस आ कर देता हूँ वावाव अब क्या करू मालसा पती जी के चुट्थी तो मैंने पढ़ी ही नहीं क्रिया काका इस बार जन्मास्ट में आप हमारे साथ मनाई है शीरडी में यहां आपको आपकी रिशानियों का हल भी मिल जाएगा साई आपकी मदद करेंगे साई काका साई की महिमा कैसे सुनाओं आपको उनकी अनंत लिलाओं पर तो अनेक ग्रंथ लिखे जा सकते हैं बस इतना समझ लीजे कोई खाली हाथ नहीं लोटता यकीन नहीं होगा पर सच है उन्होंने कई लोगों की आखों की रोष्टी लोटाई है कि अपने गाओं में रानुजी नामक युग का कुछ रोख ठीक गिया और एक बार तो उन्होंने एक लाइलाज प्रेमारी से ख्रस्त एक व्यक्ति को मौत के मुझ से बाहर निकाला साई केवल लोगों की जान ही नहीं बचाते बलकि भटके हुए लोगों को सही रहा भी दिखाते हैं जीवन में आगे बढ़ने के लिए उनका मार्ग दर्शन भी करते हैं अरे क्या हो रहा है इसे साई देखिये न यहां जमीन पर गिरे थे लगता है इनका आखरी समय आ गया मैं जानता हूँ तुमने अभी अभी हिम्मत आ रही है इतनी लंबी बीमारी से लड़ लड़के धक गए हो तुम पर अभी तुम्हारी उम्र ही क्या है और जानते हो अगर तुम्हारे मन में विश्वास हो तुम्हारा इरादा पक्का हो तो ये बीमारी तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी क्या कोई मुझे थोड़ा सा पानी दे सकता है जी साही अनाता हो इस कर तुम आए क्लिक SUSSt 간 नहीं जी साही थाल क्या लाका ही क्यानक तुम्हारा कर दो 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 मैं बहुत गरीब हूँ गाओ गाओ भटकने के बाद भी मुझे कोई काम ने मिला कई दिनों से तो मने कुछ खाया भी नहीं है लेकिन आज मुझे ऐसा लगा जैसे मैं मर ही जाओंगा यह रहो यह का लू रॉनेट तुम्हें अपनी दुकान के लिए किसी साहिक की जरूरत थी ना रॉनेट तुम्हें अपनी दुकान के लिए किसी तो तुम्हें इस इंसान को क्यों नहीं रखते हो मैं तुम्हें विश्वास दिलाता हूँ यह तुम्हें निराश नहीं करेगा जरूर साई अगर आप कह रहे हैं तो गलत नहीं होगा आज तुम्हें आराम कर लो कल से काम प्या लना ठीक है मैं आपके योग कर कैसे चुका पाऊंगा एक महीने तक द्वार का माई ने खाना खा कर राम जी भला करें एक महीने के बाद उस व्यक्ति को अपनी पहली तंख्वा मिली और उस व्यक्ति ने अपनी पहली तंख्वा साई को देने की पेशकश की लेकिन साई ने मना कर दिया क्योंकि वो किसी से भी एक पैसा नहीं लेते ऐसे हैं हमारे साई वो कहते हैं शद्धा और सबूरी से सब मुम्किन है अगर दिल में चाह और मन में विश्वास हो तो साई के आशिरवात के रूप में उदी भेज रहा हूँ उनकी क्रिपा से सब ठीक हो जाएगा प्रणाम साई ने बहुत लोगों की जिंदगी बदल दी कई लोगों को स्वस्थ किया लाई लाज रोगों से नाउमिदों को उम्मीद दी और सबसे महपवपुन उन्हों किसी से पैसा नहीं लिया इतने दिनों बाद तो कोई उमीद नदर आई है अब तो मुझे शिर्डी जाना ही होगा लेकिन शिर्डी जाने के लिए पैसे कहां से आएंगे मेरी तरक्की तो एक साल के लिए तल गई है हमारे पास परिया पैसे भी नहीं है देदी किसे देदी सुनार को शिर्डी जाने के लिए पैसे चाहिए थे इसलिए अंगुटी बेज दी शिर्डी? ये अचानक शिर्डी जाने के बाद कहां से आई? और आप तो अपनी तरक्की के बाद करने गई थे ना? क्या हुआ उसका? मैंने बात की लेकिन सेट जी अगले एक साल तक तरक्की के बाद नहीं करना चाहते हैं मैं निराश हो चुका था तभी मेरा ध्यान महालसा पती जी के चिप्ठी पर गया एक तो तरक्की हुई नहीं उपर से आप शिरडी जाना चाहते हैं इसके लिए अपनी खांदानी अंगुठी बेच दिया आपने मेरा समझनी की कुशिश करो महालसा पती जी ने चिप्ठी में विस्तार से लिखा है साई के बारे में अब वही है जो हमारे दैयराम को ठीक कर सकते हैं और कितनी बार कहां कहां नहीं भटके हैं हम अब इन मंदिरों और बाबाओं को जाने दीजिए बहतर होगा कि हम इन पैसों का इस्तिमाल अपने बेटे को यहीं किसी और डॉक्टर को दिखाने के लिए करें मतलब जिसका इलाज बंबई जैसे शहर के डॉक्टर नहीं कर पा रहे हैं उसे शिरडी का कोई बाबा ठीक करेगा मैं कैसे मान लूँ मीरा अब बात आस्था की है मार्शा पती जी की चिठी पढ़कर मुझे विश्वास हो गया है कि हमारे दैयराम के इलाज की कोई उमीद है तो वो साई है और एक बार वहां जाने से क्या बिगड़ जाएगा मीरा सोचो अगर साई ने हमारे दैयराम को ठीक किया सोचो कि साई हमारे दैयराम को ठीक कर सकते हैं लेकिन हम वा हमारे तर्प के कारण नहीं गए, तो क्या ये सही होगा? इसलिए चलते हैं. पर आप ये साई पर आँख मून कर भरोसा कैसे कर सकते हैं? जबकि आज सुबह तक तो आपने उनका नाम भी नहीं सुना था. नाम तो मैंने कहीं न कहीं से सुना था, पर महारसा पती जी के लिखे शब्दों से आज मुझे साई पर भरोसा हो गया है. और भरोसा विश्वास तर्प से कहां आता है? बस आ जाता है. मैंने तै कर लिया है.